हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। एंड जैसा कि आपको पता है, चयन बोर्ड यानी Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur ने जो है जेबीटी का जो सिलेबस है वो भी आपके पास लॉन्च कर दिया है। एंड पोस्ट कोड 1075 के तहत जो काफ़ी अच्छी वैकेंसी जो है आपको यहाँ पे देखने को मिली है। तो इसीलिए VR Academy आपके लिए आज लेकर आया है प्रीवियस ईयर पेपर एंड उसी प्रीवियस ईयर पेपर के बेसिस के ऊपर किस तरह से जो है आपके पास सिलेबस जो है बनता है एंड किस तरह से जो है आपके पास आपको इसकी तैयारी करनी चाहिए एंड VR Academy किस तरह से आपके पास हेल्प कर सकती है आपके टेस्ट को क्लियर करने के लिए, आप ताकि अपने एग्ज़ाम में एक काफ़ी अच्छा स्कोर जो है वो कर पाएँ। तो इन सभी के ऊपर जो है आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम मेन साइट के ऊपर आपके पास चलेंगे जहाँ पे आपको जो सिलेबस है वो मिल सकता है एंड क्या बीएड वाले भी इसके लिए एलिजिबल हैं, इसके ऊपर भी हम आज बात करेंगे एंड प्रॉपर सिलेबस को एकदम कम्प्लीटली डिटेल में जो यहाँ पे हम देखेंगे। तो चलिए फर्स्टली हम मेन साइट के ऊपर चलते हैं एंड देखते हैं कि वैकेंसी जो आपके पास निकली है वो कौन सी आपके पास है। ठीक है, तो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं जो जेबीटी की वैकेंसीज हैं वो डिफरेंट डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट के लिए जो है आपके पास यहाँ पे लॉन्च हो चुकी है, जिसका पोस्ट कोड है 1075, जो कि आप हमारे थंबनेल के ऊपर आपने देख लिया होगा। एंड इसकी जो टोटल वैकेंसीज है आपके पास वो 467 जो है आपके पास यहाँ पे प्रेजेंट है। इसकी बात करेंगे अगर आप कि कौन कौन जो स्टूडेंट्स जो हैं इसमें आपके पास एलिजिबल हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जिन्होंने भी 10+2 की हो, जेबीटी कंपलसरी है, या तो आपने जेबीटी की होनी चाहिए, या आपके पास डीएलएड होनी चाहिए, या आपके पास 4 ईयर की जो बैचलर डिग्री है विद एलिमेंट्री एजुकेशन वो आपके पास होनी चाहिए। यहाँ पे कहीं पे भी बीएड का क्राइटेरिया नहीं है। क्लियर? आप देख सकते हैं अगर 2 ईयर डिप्लोमा है तो वो भी आपके पास स्पेशल एजुकेशन से रिगार्डिंग है। और जब आप बात करते हैं बीएड की तो बीएड आपके पास बैचलर इन एजुकेशन होता है सिर्फ, ठीक है, एलिमेंट्री एजुकेशन नहीं होता है। It mean यहाँ पे कोई भी क्राइटेरिया आपके पास बीएड वालों के लिए अभी मेंशन नहीं किया गया है। ऊपर से जो कोर्ट केस अभी भी चला हुआ है उसके ऊपर भी आपके पास जो बात कही गई है तो आर एंड पी रूल के अकॉर्डिंग, तो इसका डिटेल्ड वीडियो हम आपको अनदर में बताएंगे। इसमें जो मेन है हमारा वो है हम आपके पास यहाँ पे सिलेबस को लेकर आए हैं, प्लस साथ में प्रीवियस ईयर का जो पेपर है वो भी हम आपके पास यहाँ पे लेकर आए हैं। ओके, 2019 में जो पेपर हमारे पास आया था वो यहाँ पे कम्प्लीटली जो है हम आपके पास लेकर आए हैं। Okay, and VR Academy next week से आपके पास शुरू करने जा रही है कोर्स, जो कि आपके पास टिल एग्जाम तक चलेगा। तो जिन भी स्टूडेंट्स को इसमें एनरोल करना है उनके लिए हम बता देते हैं, आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर double eight nine four five two one five five four के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं या आप इसके ऊपर कॉल कर सकते हैं। जो भी डिटेल आपको जाननी है वो आपको वहाँ पे मिल जाएगी। एंड आप चाहें तो इसके ऊपर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, जो भी डिटेल आपको चाहिए वो आपको वहाँ पे भेज दी जाएगी। क्लासेस का टाइमिंग, क्राइटेरिया, हर एक चीज़ जो है आपके पास वहाँ पे मेंशन हो जाएगी। बेनिफिट ये है कि इसमें आपको theory plus MCQ plus PDF files plus test paper जो है ये सभी चीज़ें होगी और टिल एग्ज़ाम, जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता तो तब तक जो है आपके पास ये चलेगा। आपको पता है नवंबर तक ऑलरेडी आपके पास पूरा का पूरा सिस्टम फिल है चयन बोर्ड का। It means जो आपके पास एग्ज़ाम होगा वो आप खुद आइडिया लगा सकते हैं कि आपके पास जो एग्ज़ाम होगा वो भी मे बी अराउंड जनवरी के आसपास ही आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, अगर जल्दी होगा तो उसी के अकॉर्डिंग हम कोर्स को भी आपके पास मॉडिफाई कर देंगे। क्लियर? काफ़ी कम फीस स्ट्रक्चर जो है आपके लिए इस बार रखा जाएगा ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो कि मैक्सिमम हैवी हैवी फीस पे नहीं कर सकते वो आपके पास हम यहाँ पे मेंशन कर देंगे। ठीक है, तो विद इन एक या दो दिन के अंदर पूरा का पूरा सिस्टम बन जाएगा। एक व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है ताकि वहाँ से आप डेमो क्लासेस एटसेट्रा वो सभी जो है वो ज्वाइन कर सकें। ओके, तो जो व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक हमने दिया है उससे आप लिंक से ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं ताकि हम वन टाइम में ही सभी स्टूडेंट्स को ऑल नोटिफिकेशन जो है वहाँ पे सेंड कर सकें, ताकि सभी स्टूडेंट्स जो एक बार में जो है वो वहाँ पे ज्वाइन कर लें। प्रीवियस में आपके पास 170 का था, अब आपके पास 200 क्वेश्चन जो है इसमें आएंगे। इसमें आप देख सकते हैं ये सभी क्या है आपके पास, भारत ने क्रिकेट विश्व कप किस वर्ष जीता था, एकदम ईजी क्वेश्चन है आपके पास। ठीक है, 2011 में, 1983 में कब जीता था, दोनों वे में था आपके पास। ठीक है, तो ये क्या है आपके पास जीके के क्वेश्चन है, आपके पास जीके आता है, साथ में आपके पास यहाँ से पहले देख लेते हैं एक बार मैथमेटिक्स आपके पास आता है। ठीक है, मैथमेटिक्स के साथ साथ अगर आप देखोगे तो कुछ क्वेश्चन रीजनिंग बेस्ड आपके पास होते हैं, रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन आपके पास हो गए। इसी के साथ साथ अगर आप देखोगे तो करंट अफेयर्स आपके पास इसमें होंगे एंड आपके पास इसमें हिंदी प्लस English आपके पास होगी, हिंदी प्लस English आपके पास होगी एंड इसमें आपके पास जर्नल साइंस, जर्नल साइंस का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है इसमें। जर्नल साइंस भी आपके पास होगी, आप देखेंगे यहाँ पे चाहे बायोलॉजी होगी, सभी से रिगार्डिंग जो है आपके पास यहाँ पे क्वेश्चन प्रेजेंट है। इसी में आपके पास English भी यहाँ पे आ गई, English हो गई, इसके बाद आपके पास इसमें हिंदी होगी एंड आपके पास इसमें HP GK होगा। पूरा का पूरा पैटर्न यही है आपके पास। तो यहाँ से आप देख सकते हैं जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करवाएंगे ये ऑनलाइन कोर्स होगा ताकि स्टूडेंट जो है अपना टाइम भी वेस्ट ना करें ट्रैवल करके, और वो अपने घर में ही इजी वे में अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी को पूरी एक्यूरेसी के साथ जो है वो कर सकें। चलिए अब डिटेल सिलेबस के ऊपर चलते हैं, किस तरह से आपके पास जो सिलेबस है उसको डिवाइड किया गया है एंड अगर आपको तैयारी करनी है तो आपको किस तरह से करनी है। आप सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं। जिस स्टूडेंट को स्कॉलरशिप की ज़रूरत होगी उसके अकॉर्डिंग हम उनको स्कॉलरशिप भी आपके पास प्रोवाइड करवाएंगे। देखिए मैथमेटिक्स जो है आपके पास बेसिकली सिक्स से लेकर टेंथ तक का जो मैथ्स है वो आपको यहाँ पे पूछा जाता है। ओके, तो इसको हमने यहाँ पे डिवाइड नहीं किया है। सिक्स से लेकर टेंथ तक का जो सिलेबस है वो आपको पूछा जाता है। तो जो आपकी रीजनिंग होती है एंड मैथमेटिक्स, ये वन वे ही प्रोसेस है। अगर आपको मैथ्स आता है तो आप रीजनिंग कर सकते हो आसानी से, क्योंकि रीजनिंग में भी आपके वही कॉन्सेप्ट चलते हैं और वही सभी चीज़ें जो है वहाँ पे अप्लाई होती है। तो छठवीं से दसवीं तक का मैथ्स आता है। अगर कुछ हाईली एडवांस टर्म्स होगी तो उनको हम इसी में इंक्लूड कर देंगे ताकि आपका जो पेपर है वो आप इजी वे में और हाईएस्ट स्कोर जो है आप वहाँ पे कर सकें। बाकी लॉजिकल में थोड़ी बहुत रीजनिंग के कॉन्सेप्ट भी आपको करवाए जाएंगे, इसमें विजुअल मेमोरी हो गई, अर्थमेटिकल रीजनिंग से हो गया, डिफ्रेंशिएशन यानी चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करना, abstract idea, symbol and their relationship, ठीक है, ये कुछ प्रॉपर्टीज़ है जो आपको यहाँ पे करवाई जाएगी। सारी की सारी मैथ्स के अंडर ही आपके पास जो है वो आती है। जिसमें अगर जीके की अगर आप बात करेंगे जनरल नॉलेज की, तो जीके जो है इसी फॉर्म में आपके पास डिवाइड होता है। काफ़ी ब्रॉड सेक्टर है जिसमें आपके पास इंडियन प्लस HP GK में आपके पास डिवाइड हो जाएगा। इंडियन में आपके पास ये इकोनॉमी पोर्शन में, आपके पास ये हिस्ट्री पोर्शन में, आपके पास ये पॉलिटी पोर्शन में, ठीक है, एंड आपके पास जियोग्राफिकल। सेम यही चीज़ें economy, history, polity and geo, plus साथ में आपके पास वर्ल्ड जियो से रिगार्डिंग भी छोटे मोटे क्वेश्चन आ जाते हैं, क्योंकि जर्नल साइंस है, ये जर्नल अवेयरनेस है, तो इसमें कुछ भी आ सकता है। ओके, जियोग्राफी, कल्चरल, या आपके पास इसी के अंडर आ जाएगा, हिस्ट्री के अंडर आपके पास general knowledge of Himachal Pradesh, sports, constitution, ठीक है, history, political, current events and आपके पास इकोनॉमी एंड, तो इसमें आप करंट अफेयर को भी ऐड कर सकते हैं। तो आप देखेंगे काफ़ी ब्रॉड सेक्शन है ये, जिसमें इकोनॉमी दोनों की चलती है, एचपी की और इंडिया की। बेसिकली इंडियन इकोनॉमी काफ़ी बड़ी है तो मेन पोर्शन आपके पास इसी पे रहता है। हिस्ट्री हो गई दोनों की आपके पास, दोनों की पॉलिटी हो गई, दोनों की जियोग्राफी आपके पास हो गई, वर्ल्ड में तो पूरा का पूरा आपके पास आ जाता है। एंड करंट अफेयर, जब भी आपका तो करंट अफेयर अराउंड आपको इस साल के मिडल से या स्टार्टिंग से जो है वो पढ़ने पड़ेंगे। सोशल में भी आपके पास यही है सारा, हिस्ट्री, इकोनॉमी, जियोग्राफी एंड आपकी जो पॉलिटिकल या सिविल से रिगार्डिंग है, ठीक है। करंट अफेयर हमने आपको बता दिया, करंट अफेयर इन्हीं चीज़ों से रिगार्डिंग आपके पास होते हैं, या तो साइंस टेक्नोलॉजी से होंगे, आपके पास कोई गवर्नर है, कोई मिनिस्ट्री है, किस तरह से कोई पर्सन सेलेक्ट किया गया है, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम से हो सकते हैं, कैपिटल एंड करेंसी से हो सकता है, गवर्नमेंट स्कीम से हो सकता है, एब्रीवेशन एंड इकोनॉमिकल जो टर्मिनोलॉजी हम यूज़ करते हैं वहाँ से आपके पास हो सकता है, स्पोर्ट्स से रिगार्डिंग हो सकता है, आपके पास कोई भी सबमिट हुए हैं, कॉन्फ्रेंसेज हुई है वहाँ से हो सकता है, या बुक एंड ऑथर वहाँ से आपके पास होता है। हिंदी एंड जो English है बोथ आर सेम टर्म्स। जिस तरह से आपके पास यहाँ पे ये चीज़ें मेंशन की गई है तो ये जैसे आपने अगर अभी क्लरिकल का पेपर दिया होगा तो आप कह सकते हैं कि उसी वे में आपके पास ये पेपर भी आएगा। लेकिन इसमें जो आपके पास एक टर्म ऐड हो जाती है वो है साइकोलॉजी। साइकोलॉजी भी आपको इंक्लूड होती है इसमें, क्योंकि वो भी एक इंपॉर्टेंट पोर्शन है। कुछ पेपर में आपको कम क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, कुछ पेपर में ज़्यादा, लेकिन ये हिंदी और English दोनों में सेम ही चीज़ें हैं। सेम इस तरह से आपके पास क्वेश्चन ये आते हैं, तो यही क्वेश्चन English में भी आपके पास जो है वो कन्वर्ट हो जाते हैं हिंदी में भी, तो दोनों सेम ही हैं। ओके, इसके बाद लास्ट पोर्शन होता है साइंस एंड साइकोलॉजी का। तो एक कंबाइन हमने रखा है जिसमें नेचुरल साइंस, केमिकल यानी केमिस्ट्री से रिगार्डिंग, बायो से रिगार्डिंग, फिजिक्स से रिगार्डिंग, एनवायरमेंटल साइंस आपके पास एंड साइकोलॉजी। तो ये पोर्शन है आपके पास। अगर आप इसको डिवाइड करोगे, ये आपके पास सिलेबस था, ये तो हमने यहाँ पे ऑलरेडी आपके पास मेंशन किया हुआ था। तो अगर कंप्लीट सिलेबस अगर आपको यहाँ पे हम मेंशन करें JBT 2022 का, तो इसमें जो भी आपके पास टोटल क्लासेस लगेगी किस तरह से आपके पास होगा, तो देखिए जो मेन पोर्शन है आपके पास उनको हम फर्स्टली मेंशन कर लेते हैं। एक आपके पास मैथमेटिक्स प्लस आपके पास रीजनिंग, क्लियर, एक पोर्शन आपके पास ये हो गया। सेकंड पोर्शन की अगर बात करेंगे जो आपके पास English है प्लस आपके पास हिंदी है, ये एक दूसरे के साइमल्टेनियसली जो पोर्शन है यहाँ पे, ठीक है। आपके पास जनरल साइंस हो जाती है जिसमें आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो से रिगार्डिंग टर्म आपके पास आएगी, या केमिकल केमिस्ट्री वो इसी के अंडर आपके पास आ रहा जाएगा। थर्ड आपके पास यहाँ पे साइकोलॉजी है, इसको हम अलग ही रखते हैं क्योंकि ये सभी से अलग टर्म है, क्लियर। आपके पास साइकोलॉजी हो गई एंड आपके पास यहाँ पे जीके हो गया। जीके भी डबल क्लासेस आपके होगी, एक आपके पास, सॉरी यहाँ पे हिंदी लिख दिया, दैट इज इंडियन, ठीक है, इंडियन एंड साथ में आपके पास एचपी, क्योंकि ये काफ़ी बड़े बड़े पोर्शन है। फोर टाइप में आप डिवाइड करते हो, जियोग्राफी में यानी जियोग्राफिकल पोर्शन दोनों का, आपके पास इकोनॉमिकल पोर्शन दोनों का, पॉलिटी पोर्शन दोनों का, एंड आपके पास इकोनॉमी, पॉलिटी एंड हिस्ट्री दोनों के हिस्ट्री पोर्शन, ठीक है। तो देखने में पेपर इजी लगता है और होता वैसे इजी है, लेकिन मेन चीज़ यही है कि इतना बड़ा जो सिलेबस है इसको आप जब पढ़ते हो तो अगर बाई चांस आपसे कोई चीज़ें बीच में छूट जाए तो क्या होगा, वो मिस हो जाएगी। ये पोर्शन छोटा है, इसमें ज़्यादा क्लासेस नहीं होती, तो आप इसमें English को ऐड कर सकते हो, यानी वन टू थ्री फोर फाइव। तो डेली अगर आपकी कोशिश भी करें तो आपकी कितनी क्लासेस बनती है, अगर इसको एक पोर्शन में रखें, दूसरे पोर्शन में आपके पास इसको रखें, तीसरे पोर्शन में हम इनको रखें और चौथे पोर्शन में, तो इसकी अप्रॉक्सीमेटली दो क्लासेस तो आपकी एक दिन की बनती है। अराउंड फाइव क्लासेस जो है आपकी जो है वो डेली लगेगी। अराउंड जो सभी क्लासेस होती है वो आपके पास 45 टू 60 मिनट की होती है, यानी आपके पास डेली फाइव आवर्स की जो है वो क्लासेस लगेगी, जिसमें थ्योरी होगी, बाकी साथ में पीडीएफ फाइल्स आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी, ताकि जो है आप उन अपनी चीज़ों को जो है वो एकदम क्लियर वे में जो है वो पढ़ सकें। ओके, ठीक है, बाकी जो भी इश्यूज होंगे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उस जिसका नंबर है eight eight nine four five two one five five four. आप डायरेक्टली या तो व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा लिंक से, उसके अंदर हम आपको बाकी डिटेल्स दे देंगे। डेमो क्लासेस का लिंक हर एक चीज़ वहाँ पे आपको दे दी जाएगी। कोर्सेज VR Academy की एप्लीकेशन के ऊपर लगते हैं, तो वहाँ पे भी जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी डिटेल्स हम आपको यहाँ पे क्लियर कर देंगे। ठीक है, आप व्हाट्सएप ग्रुप जो है ज्वाइन कर लीजिए double eight nine four five two one five five four, या उसके ऊपर कॉल या आप व्हाट्सएप करके भी पूछ सकते हैं। ठीक है, फीस स्ट्रक्चर अराउंड आपके पास अ, अगर मैं आपको अप्रॉक्सीमेशन बताऊं तो जितनी आपकी फाइव क्लासेस लगेगी तो अराउंड टू थाउजेंड से टू थाउजेंड समथिंग के अराउंड ही आपके पास जो फीस स्ट्रक्चर है वो हम इसको सेट करेंगे। बाकी टीम के साथ बात करके हो जाएगा। तो अराउंड टू थाउजेंड या थ्री थाउजेंड के बीच में जो है आपके पास जो भी आपका कोर्स होगा वो आपको मिल जाएगा। बाकी इंस्टॉलमेंट्स के साथ भी इसको हम कर सकते हैं, तो वन थाउजेंड के अराउंड जो है आपके पास इसकी इंस्टॉलमेंट जो हम यहाँ पे प्लेस कर देंगे। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी वीडियो। तो इसी तरह से पूरा का पूरा सिलेबस आपके पास यहाँ पे प्रेजेंट है। क्लासेस हमने आपको बता दी, सेल्फ स्टडी भी आप कर सकते हैं। तो बाकी पैटर्न आपको क्लियर कर दिया गया है, कौन-कौन से पोर्शन इसमें कवर होंगे आपके पास और किस तरह से आपके पास क्वेश्चन जो है यहाँ पे आएंगे। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.